नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम आपको सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ कि अगर आप घर के लिए वाटर टैंक बनाना चाह रहे हैं, तो वाटर टैंक देना चाह रहे हैं, तो उसका प्लेटफॉर्म कैसे बनाना, प्लेटफॉर्म कितना हाइट पे रहेगा। अब वाटर टैंक बनाएंगे, वो पी वी सी का जो आता है ड्रम उसको डालें, चाहे आर सी सी का बना दे, कंक्रीट का बनाए, चाहे ब्रिक वर्क का बनाए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि वो कितना हाइट में देना है भाई, क्योंकि बहुत लोग क्या करता है कि छत पे ही रख देता है, जो कि सही नहीं है। और एक और चीज़, वाटर टैंक के घर का किधर देना है, बीच में देना है, साइड में देना है, या किसी एक कोना में देना है, तो वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो आज मेरा वीडियो टॉपिक वही है कि how to build water tank platform for house, घर के लिए कैसे देना है, बनाना है प्लेटफॉर्म। और हाउस कंस्ट्रक्शन स्टेप, जो घर बनाने का आज मेरा सीरीज शुरू हुआ था कि एक एक करके मैं आपको सब कुछ बता रहा हूँ, तो उसका आज थर्टी वन इकतीसवां पार्ट है और अभी तक मेरा तीस पार्ट बन के रेडी है। आप जो प्ले लिस्ट में जाएंगे वहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। और एक और चीज़ मैं इसमें क्या किया हूँ कि ये जो वीडियो बनाया हूँ तो हर एक वीडियो के सीरीज के डिस्क्रिप्शन में मैंने सारा का हर एक का लिंक दे दिया हूँ, एक से तीस तक का पार्ट का, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो अब चलते हैं कि भाई कि भाई कि कैसे करना। तो मान लिया जाए कि मेरा ये घर का प्लान है, ठीक है, प्लान, और ये टेरेस का है, ठीक है। और इस टेरेस में और मेरा जितना भी बाथरूम हो चाहे किचन हो, मान लीजिए किचन का लाइन है, किचन का पोजीशन है ग्राउंड फ्लोर में चाहे फर्स्ट फ्लोर में जिसमें भी हो, और यहाँ पे मान लिया कि टॉयलेट है, ठीक है, इस तरह से। और ज़्यादातर हम लोग को कहाँ ज़रूरत पड़ता है पानी का पाइप टैंक जो बनाएंगे उसको पानी के सप्लाई के लिए कहाँ ज़रूरत पड़ता है, बाथरूम में, किचन में और एक हॉल में जहाँ पे बेसिन होगा वो वहीं पड़ता है, है ना। तो किचन अगर मान लीजिए टॉयलेट इधर, इधर भी है तब कैसे करना है, तो वो सारा चीज़ जो है आज आपको हम क्लियर करेंगे। तो अब देखिए बता रहा हूँ आपको, तो तो इसको देना कहाँ है, पहला चीज़ तो हमको फिक्स करना है जहाँ पे ज़्यादा लाइन हो, जैसे इस चीज़ का हो गया, तो हमको टेरेस के ऊपर इस पोजीशन में हमको फिक्स करना है आपका प्लेटफॉर्म, ठीक है। अब प्लेटफॉर्म कैसे बनेगा, तो प्लेटफॉर्म बनाने का देखिए बहुत सारा तरीका है। प्लेटफॉर्म बनाने के लिए आप क्या करेंगे, कम से कम छः इंची से लेकर के आठ से दस इंची तक आप हाइट रख सकते हैं। ये जो अगर मान लीजिए टेरेस है, अगर ये टेरेस है, टेरेस से अगर यहाँ बना रहे हैं हम लोग, तो इसका हाइट जो रहेगा आपका प्लेटफॉर्म का छः इंची से आठ इंची तक। ये तब ही देना है जब आपको टेरेस पे पानी का कोई भी नल नहीं देना है, पानी का पॉइंट नहीं देना, तभी दीजिए, ठीक है। अगर आप पानी का पॉइंट देते हैं तब इसका हाइट आपको कम से कम तीन से चार फीट रखना पड़ेगा प्लेटफॉर्म का हाइट। नहीं तो अगर सबसे पहले हम एक एक करके बताते हैं, पहले हम जो है इसका बताते हैं प्लेटफॉर्म कैसे बना बनाना। तो अगर आप ओनली दे रहे हैं, टेरेस पे ही रखना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले क्या कीजिए कि आपको क्या करना है कि ब्रिक बिछा दीजिए पूरा एकदम प्लेन। और ब्रिक बिछाएंगे तो आप उसमें अगर आप ब्रिक चाहेंगे तो आप रेक्टेंगुलर भी रख सकते हैं, चाहे उसको सर्कुलर भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर बेटर होगा सर्कुलर। और जितना बड़ा आप टैंक वाटर टैंक जो पी वी सी का मंगाना चाहते हैं वो आपको मार्केट में पाँच सौ लीटर से शुरू होता है, पाँच सौ लीटर, हज़ार लीटर, दो हज़ार लीटर, उसके हिसाब से आप उसका डाया के हिसाब से आप बना दीजिए। और याद रहे कि प्लेटफॉर्म बनाएंगे तो टैंक रखेंगे तो उसका चारों साइड कम से कम चार इंची जो है स्पेस रहना चाहिए भाई, ठीक है। तो वो बना देंगे तो उसके वो हो गया आपका सिंपल सा ब्रिक के ऊपर बना देंगे, कोई इसमें दिक्कत नहीं, किसी एक साइड में बना दीजिए आप, ठीक है। अब बात करते हैं कि दूसरा है, पहला क्या था, ब्रिक का प्लेटफॉर्म, ब्रिक प्लेटफॉर्म, ठीक है। अब क्या है मेरा दूसरा है, अगर हाइट में देंगे तीन से चार फीट के हाइट में देंगे तो उस समय जो हमको क्या करना पड़ेगा, R C C platform, R C C platform. अब देखिए आरसीसी प्लेटफॉर्म कैसे बनेगा। इसमें सिंपल क्या है कि जो कॉलम आपका नीचे से ऊपर आ रहा है उसी कॉलम पे, ठीक है, उसी कॉलम पे एक आर चार फीट चाहे पाँच फीट हाइट में आरसीसी छत ढाल देंगे और उस छत पे आपको ये ये टैंक रख सकते हैं। या नहीं तो अब बात करते हैं कि जिसमें बहुत लोगों का कन्फ्यूजन होता है कि सर कि हम जो है ब्रिक का ही बना देंगे, क्योंकि अब ब्रिक बनाने के पीछे रीजन क्या है, और या नहीं तो ये हाइट जो बनाना है चार से पाँच फीट है उसको रीजन क्या है, क्योंकि फ्यूचर एक्सटेंशन के लिए अगर आप ओनली ब्रिक का प्लेटफॉर्म बना के डाल दिए तो छः इंची से लेकर के दस इंची तक, आठ से दस इंची तक हाइट में, वो तो बाद में जब अगर आप घर को और ऊपर उठाएंगे, एक फ्लोर और बनाएंगे, तब तो बहुत आसान है भाई करना। लेकिन अगर आप कॉलम उठा करके चार तीन से चार फीट में आप कर दिए तब जा करके दिक्कत है। तो इसलिए हम कहना चाह रहे हैं कि देखिए हर किसी लोग अगर फ्यूचर एक्सटेंशन के हिसाब से तो ये चलता है ब्रिक वाला, कि ब्रिक वाला कर दिए हो गया कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर आरसीसी के करेंगे, आरसीसी जब प्लेटफॉर्म करेंगे, इसमें आपको क्या करना पड़ेगा कि ये मतलब हो गया फिक्स, अब आपके घर को ना ऊपर उठाना कुछ भी नहीं करना, तो आरसीसी प्लेटफॉर्म बना दिए और इसके ऊपर हम लोग जो है टैंक रख दिए, ठीक। अब वो टैंक आप ऑब्वियस है कि अगर आप प्लेटफॉर्म बनाए हैं तो आपको पीवीसी का ही रखना पड़ेगा, ठीक है। और एक और चीज़ इसमें क्या है कि ये तो हो गया, और तीसरा क्या है, R C C platform, R C C platform नहीं, अब आरसीसी का टैंक ही हो जाएगा ये, ठीक है। आरसीसी का टैंक, बहुत लोग क्या करता है, जैसे आरसीसी का टैंक कहाँ बनता है, आरसीसी का टैंक वहीं बनता है जैसे अपार्टमेंट हो गया, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा लोग पानी का कंजप्शन होगा, चाहे ना तो चार पाँच फ्लोर का घर है जहाँ पे बहुत भाड़ा पे भी लगा हुआ है, तो वहाँ पर ज़्यादा पानी खर्चा होगा, इसलिए वहाँ पे आरसीसी का टैंक बनाया जाता है। आरसीसी का टैंक बनाने से क्या है कि अब आप क्या करेंगे, इसको अब जो है कभी भी आरसीसी का जो टैंक बनाएंगे कभी भी छत पे मत बनाइएगा, ठीक है। इससे कम से कम आपका जो है तीन से चार फीट हाइट इसको भी देना है, ठीक है। और जितना आपका कैपेसिटी के हिसाब से आप बनाना चाहते हैं, कितना आदमी उस घर में रहेगा चाहे अपार्टमेंट में रहेगा, उसके हिसाब से एक एस्टिमेशन करके जो है आपको आरसीसी का ये कॉलम रहेगा, ये कॉलम रहेगा, आरसीसी कॉलम रहेगा, इधर भी कॉलम रहेगा, चारों साइड आपको कॉलम रहेगा। और यहाँ पे जो है स्लैब कर देंगे, स्लैब के साथ ही मेरा यहाँ पे आरसीसी का वाल रहेगा, आरसीसी वाल रहेगा। और कभी भी टैंक, वाटर टैंक ब्रिक का बिल्कुल मत कीजिए, ब्रिक वाल का बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। आरसीसी का वाल रहेगा और आरसीसी के वाल के ऊपर आपको जो है बना देना है टैंक, ये, ये आरसीसी का स्लैब, ठीक है। इधर भी आरसीसी वाले आरसीसी, और यहाँ पे एक मैन होल दे देना है, मैन होल, ठीक है। ये सब ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से आप जो है कर सकते हैं, तो ऐसे प्लेटफॉर्म बना सकते हैं। आपको यहाँ पे क्या क्या पता चला कि प्लेटफॉर्म कितने तरह का है, एक ब्रिक का, एक आरसीसी प्लेटफॉर्म का जिसमें आप पीवीसी का जो है रख सकते हैं। ब्रिक ब्रिक प्लेटफॉर्म में आपका पीवीसी का रखाएगा, पीवीसी का पीवीसी का टैंक, इसमें भी आपका पीवीसी का टैंक, इसमें आपका आरसीसी का टैंक ही रहेगा, ठीक है। तो सिंपली क्या है, अब हाइट में जो हम आपको बताएं कि हाइट में क्यों देंगे भाई, अब तीन से चार फीट हाइट देने से क्या है कि अगर कहीं पे आपको टेरेस में एक नल का जरूरत है तो वहाँ पे आप जो है दे सकते हैं, एक नल दे सकते हैं टेरेस में साफ सफाई के लिए। नहीं तो अगर टेरेस में अगर आप कुछ फूल पौधा लगाते हैं उसको सिंचाई के लिए आपको देना पड़ेगा। और अगर आरसीसी का जब आप टैंक बनाएंगे ना, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको जब वाल कास्टिंग करेंगे उसी समय आपको एक आउटलेट देना पड़ेगा, ठीक है, याद रहना चाहिए, आउटलेट आपको देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर आप अब कास्टिंग से पहली बात अब बात कर रहा हूँ, नहीं तो अब जब आप कास्टिंग कर लेंगे फिर होल करेंगे तो यहाँ से आपका सीपेज करेगा। ये आउटलेट आप कितना अगर चाहेंगे दो तीन भी रख सकते हैं, क्योंकि अगर एक कुछ प्रॉब्लम हुआ तो इस तरह से दो से तीन आप आउटलेट दे दीजिए। और इनलेट तो आपका ऊपर जाएगा ही, और इसमें एक ओवरफ्लो भी होना चाहिए, ओवरफ्लो वाला पाइप, ठीक है, ज़्यादा हाइट कर दिया मैं, ओवरफ्लो वाला पाइप भी होना चाहिए इनलेट। और उसी तरह से अगर आप जैसे मान लिया जाए कि पी वी सी का लगाते हैं तो पी वी सी वाला में क्या होता है, पी वी सी वाला में ये हो गया आपका पी वी सी का, ठीक है, इसमें आपका एक तो आउटलेट आएगा ही, आउटलेट पाइप का तो सिस्टम रहेगा ही, और इसमें जो रहेगा एक रहेगा ओवरफ्लो का, ठीक है, ओवरफ्लो का ओवरफ्लो का पाइप रहेगा, और एक रहेगा दोस्तों आपका इसमें इनलेट का, इनलेट का जो पानी आएगा ये रहेगा आपका इनलेट का, इसमें पानी जाएगा, इनलेट का पानी। कितना, तीन तरह का हो गया, और पहले इनलेट गया, फिर आउटलेट जाएगा, फिर एक ओवरफ्लो। ओवरफ्लो क्यों देते हैं, क्योंकि अगर मान लें कि इनलेट से पानी जा रहा, पानी भर गया तो पता कैसे चलेगा आपको, तो इसलिए एक ओवरफ्लो देते हैं। ये सेम सिचुएशन आपका आर सी सी टैंक में भी है, क्लियर है। पी वी सी टैंक और R C C tank tank same इस तरह का रहेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि अगर आप टैंक बना रहे हैं तो आप एक डिसाइड कर सकते हैं, और आप अगर आपको घर का फ्यूचर एक्सटेंशन नहीं करना है तब आर सी सी का बना सकते हैं, क्योंकि वो पानी कैपेसिटी ज़्यादा रहेगा उसका। और पी वी सी के बना सकते हैं, उसके लिए अच्छा से प्लेटफॉर्म बनाना पड़ेगा आपको। अगर आपको फ्यूचर एक्सटेंशन करना अपने घर को, तब जा कर के आप पी वी सी का ही दीजिए, कोई सिंपल सा प्लेटफॉर्म बना लीजिए, बाद में एक साल चाहे दो साल बाद आपको तो एक्सटेंशन करना ही है, उसमें आप कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही आसान है। और उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। और अगर अभी तक आपको अगर कुछ डाउट अभी भी बच गया तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और ख़ास करके हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उसके बगल में एक बेल आइकन बन जाएगा, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा। उससे बेनिफिट क्या है कि जब जब Civil Engineer Deepak Kumar कोई नया वीडियो आपके लिए लाएगा तो सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन में शो करेगा। और दोस्तों जैसे कि आपको भी पता है कि एक मैंने नया लोगो बनाया है, और उस लोगो में आप देख के बताइए, आपको मेरा इस वीडियो में भी दिख रहा होगा कि नया लोगो, पहले मेरा लोगो कुछ अलग था, अभी नया लोगो बनाया हूँ। अगर वो लोगो आपको पसंद आए ज़रूर उसको कमेंट करके बताइए। ठीक दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।